नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाएंगे aloo ki sabzi और उड़द दाल की खस्ता करारी पूरी, और बहुत ही टेस्टी बनने वाली है ये सब्ज़ी। इसे आप पितृपक्ष में बना सकते हैं और जब भी मन करे आप वैसे भी बनाकर खा सकते हैं। ये पूरियाँ बहुत ही खस्ता होती है और करारी होती है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फुल वॉच वीडियो कीजिएगा। तो चलिए बना लेते हैं aloo ki sabzi और उड़द दाल की पूरियाँ। तो देखिए, सबसे पहले aloo ki sabzi बनाएंगे। उसके लिए हमने एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है। आप जैसा ऑयल इस्तेमाल करते हैं वैसा ले सकते हैं। ऑयल को गर्म होने देते हैं। अब यहाँ देखिए ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा और सात से आठ काली मिर्च ली है मैंने, और एक बड़ी इलायची ली है जिसे डोडा इलायची भी कहते हैं, और तीन से चार लौंग ली है, और दो हरी इलायची डालेंगे और दो तेज पत्ते डालूंगी। अच्छे से इन्हें चटकने देते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया था, उसे बारीक चॉप कर लिया है, वो भी इसमें ऐड कर देते हैं। अगर आप पितृपक्ष में प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर दीजिएगा। और अच्छे से इन्हें भूनना है। उससे पहले इसमें डालेंगे हम यहाँ पर हींग, दो पिंच हींग डाल रही हूँ। हींग का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है इसमें। और यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्च लिए, उन्हें इस तरह से लंबा लंबा कट किया है, वो भी इसमें डाल देते हैं, साथ में ही भुन जाएगी बढ़िया से। और प्याज का कलर अच्छे से चेंज करना है हमें, बढ़िया से इन्हें भूनना है। अब यहाँ देखिए प्याज बहुत ही अच्छे से भुन चुके हैं। एक सूखी हुई लाल मिर्च डाली है मैंने इसमें। अब यहाँ पर मैंने एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है, उसे अच्छे से भून लेते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया, अगर आप नहीं खाते हैं तो स्किप कर दीजिएगा। और इसे बढ़िया से भून लेते हैं। अब यहाँ देखिए अच्छे से भून चुका है। यहाँ मैं दो टमाटर ले रही हूँ, उसे बारीक कट किया है मैंने, चॉप किया है, यानी कि आप पीस कर डाल सकते हैं, मैंने इसे चॉप करके डाला है। बढ़िया से इन्हें भून लेंगे। यहाँ देखिए टमाटर थोड़े से भून चुके हैं। उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर मसाले डालेंगे, फिर बाद में और भूनेंगे इन्हें। तो यहाँ पर डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अच्छे से मिला देते हैं और एक से आधा मिनट के लिए इसे इसी तरह से भून लेते हैं ताकि मसाले अच्छे से भुन जाए। अब यहाँ देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है। अब क्या करेंगे, इसमें दो से तीन चम्मच पानी ऐड करेंगे, उसके साथ फिर इसे भूनेंगे। तो अब क्या करेंगे, इसे ढककर भूनेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो अभी मैं इसे भून रही हूँ। अब यहाँ देखिए एक से दो मिनट ही हुई है, अभी इसे अच्छे से और भूनना है। उससे पहले मैं इसमें डाल देती हूँ नमक। तो यहाँ मैंने एक छोटा चम्मच नमक लिया है, स्वाद के अनुसार डालिएगा। एक चम्मच यहाँ कसूरी मेथी ली है, उसे तवे पर रोस्ट कर लिया था और उसे हाथों में मसल कर इस तरह से डाल दिया है। अब इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए और पकाते हैं जब तक कि ऑयल ना छोड़े अच्छे से।
अब यहाँ देखिए दो से तीन मिनट बाद हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है, बढ़िया से भुन चुका है। देखिए किस तरह से इसने ऑयल छोड़ दिया है और ग्रेवी सी बन गई है बहुत ही बढ़िया। अब यहाँ पर मैंने देखिए आलू लिए हैं, चार बॉयल आलू लिए हैं, उन्हें हाथों से क्रश कर लिया था। उबले हुए आलू लिए हैं, यानी कि आप चाहे तो कट करके डाल सकते हैं, लेकिन आप इस तरह से क्रश करके डालेंगे ना तो ग्रेवी बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगी। अब इसे क्या करना है, एक से दो मिनट के लिए इसी तरह से मिलाकर इन्हें भून लेंगे। और जो भी आलू आपको बड़ा लगे आप उसको इस तरह से थोड़ा तोड़ लीजिएगा। ये देखिए, और गैस को स्लो कर दीजिएगा इस समय। अब यहाँ देखिए इसमें पानी डालेंगे तो यहाँ मैं गुनगुना पानी ले रही हूँ, ठंडा पानी बिल्कुल भी मत लीजिएगा, थोड़ा गुनगुना पानी लीजिएगा। एक कप डाल दिया है, लेकिन पानी मुझे थोड़ा कम लग रहा है तो मैं आधा कप पानी इसमें और ऐड कर देती हूँ। पानी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, आपको गाढ़ी सब्जी चाहिए या पतली चाहिए तो पाँच मिनट के लिए इसे ढककर इसी तरह से पकाएंगे। अब यहाँ पर डाल रही हूँ मैं एक छोटा चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है aloo ki sabzi में। तो चलिए अब इसे ढक देते हैं और पाँच मिनट के लिए पकने देते हैं। गैस को स्लो कर देंगे, पानी अच्छे से पकना चाहिए। अब यहाँ देखिए सब्ज़ी हमारी बन चुकी है, पानी भी बढ़िया से पक चुका है, देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अब इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। और थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको गाढ़ी सब्जी चाहिए या फिर थोड़ी पतली चाहिए। ये देखिए इसी तरह से रखने वाली हूँ, क्योंकि क्या होता है आलू थोड़ा पानी पी लेते हैं जब हम इसे बंद कर देते हैं गैस को। तो यहाँ पर डाल रही हूँ हरा धनिया, अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पर एक चम्मच डालूंगी देसी घी। देसी घी से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है aloo ki sabzi में। अब क्या करेंगे, दो मिनट के लिए इसे ढक कर पकाएंगे। तो दो मिनट के लिए इसे ढक देती हूँ, दो मिनट बाद मैं आपको दिखाऊंगी। अब यहाँ देखिए दो मिनट हो चुकी है और सब्जी देख लीजिए कितनी बढ़िया लग रही है, उसका टेक्सचर देखिए कितना गजब आया है, बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुई है। आप इसे पूरी के साथ, पराठों के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने तो पूरी बनाई है, देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। और मैंने बताया आपको पानी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब क्या करेंगे, इसे ढक कर रख देती हूँ और ठंडा होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी। गैस ऑफ कर दिया है मैंने। अब यहाँ देखिए सब्ज़ी लुक देख लीजिए कितना बढ़िया लग रहा है aloo ki sabzi का, बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुई है और खुशबू भी बहुत गजब आ रही है इसमें। अब क्या करेंगे, सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है तो इसे हम साइड में रखेंगे और पूरी की तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए पूरियाँ बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा कप उड़द की दाल ली है, उसे दो से तीन घंटे पानी में भिगो दिया था और अच्छे से वॉश कर लिया है। और यहाँ पर देखिए जब आप इसे नाखून लगाकर देखेंगे तो ये टूटेगी, तो इसका मतलब ये है अच्छे से भीग चुकी है। अगर आप भिगाना भूल गए हो इसे तो क्या कर सकते हैं, एक घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो कर रख दीजिएगा, अच्छे से भीग जाएगी। अब यहाँ पर मैंने मिक्सी का जार लिया है और उसमें सारी दाल को ऐड कर देते हैं। इसकी जगह आप जैसी दाल चाहे वैसी ले सकते हैं, लेकिन ये मैं उड़द की दाल से बना रही हूँ। अब यहाँ पर दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, वो इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर दो हरी मिर्च ली है, वो भी कट करके डाल देते हैं। और थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे, पानी का ज़्यादा इस्तेमाल मत कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको पीस लीजिएगा। तो यहाँ देखिए थोड़ा सा दरदरा सा मैंने इसे पीसा है, बहुत ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाया, एकदम बारीक नहीं पीसा है। देखिए थोड़ा दरदरा है, आपको लग रहा होगा।
तो इसी तरह से आपको दाल को पीसना है और पानी बहुत कम लगाया है मैंने, बहुत कम इस्तेमाल किया है। अब यहाँ देखिए खाली बर्तन लिया है, इसमें डाल देते हैं इस दाल के पेस्ट को। तो सारा पेस्ट मैं इसमें निकाल देती हूँ। अब यहाँ पर मैंने देखिए सूजी लिए यानी कि रवा, और तीन चम्मच डालूंगी और सूजी को मैंने थोड़ा सा मिक्सी में चला लिया था और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। इससे क्या हो गया, आपकी पूरी बहुत ही खस्ता करारी बनेगी। अच्छे से मिला दिया है देखिए सूजी, ताकि इसमें फूल जाएगी। जब तक हम इसमें मसाले डालेंगे फूल जाएगी। अब यहाँ देखिए मैं आधा छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ और आधा चम्मच मैंने पिसी हुई दरदरी सौंफ ली है। यहाँ पर एक चौथाई चम्मच हल्दी। इससे क्या होगा, कलर बहुत बढ़िया आएगा हमारी पूरियों में। अब यहाँ पर थोड़ी सी लाल मिर्च डाल रही हूँ, देखिए स्किप कर दीजिएगा अगर आप नहीं ज़्यादा तीखा खाना चाहते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैंने अजवाइन लिए, अजवाइन को क्रश करके डाल दिया है और यहाँ पर दो पिंच हींग डाल रही हूँ, एक छोटा चम्मच नमक स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा, एक टेबल स्पून देसी घी, इसकी जगह आप ऑयल भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा धनिया डालेंगे और अच्छे से सभी को मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए सारे मसाले मिक्स हो चुके हैं और मसाले आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर दिया है, देखिए बढ़िया से पेस्ट बन गया है। अब यहाँ मैंने लिया है गेहूं का आटा, जिससे चपाती बनाते हैं ना वही वाला आटा लिया है। एक कप डाल दिया है और एक कप यहाँ रखा है, तो मैं इसे साइड में रख लेती हूँ और अच्छे से मिक्स करेंगे। जितना आटा हमें लगेगा उतना लगाएंगे, पानी की ज़रूरत नहीं है हमें इसे आटा लगाने के लिए। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। अब यहाँ देखिए मुझे ये थोड़ा डो पतला लग रहा है, देखिए आटा थोड़ा सा पतला है, तो अब इसमें आटा और ऐड करेंगे। ये देखिए तो मैं आधा डाल देती हूँ और बाकी मुझे लगेगा तो मैं और डालूंगी। और अच्छे से इसका टाइट डो बनाएंगे, पतला बिल्कुल भी नहीं करना है हमें और आपको पानी की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। देखिए आप इसी से इसका आटा लगा लेंगे। अब यहाँ देखिए आटा हमारा बनकर तैयार हो चुका है, देखिए, और मैंने जो दो कप आटा लिया था पूरा लग चुका है। आपको कम या ज़्यादा लग सकता है, अगर आपने दाल में बहुत ज़्यादा पानी डाला होगा तो आपको थोड़ा ज़्यादा आटा लगेगा और कम डाला हुआ तो इस तरह से ही लगेगा। अब यहाँ देखिए अब क्या करेंगे, एक टेबल, टेबल स्पून देसी घी डाल रही हूँ। घी की जगह आप ऑयल भी ले सकते हैं और अच्छे से इसे मसल रही हूँ। बढ़िया से मसलेंगे तो क्या होगा, आपकी पूरियाँ बढ़िया से फूलेगी और अच्छी और खस्ता करारी बनेगी। तो यहाँ देखिए बढ़िया से इसे मसल लिया है मैंने, चिकना कर लिया है डो को। अब इसे दस मिनट के लिए ढककर रखेंगे, बहुत ज़्यादा समय के लिए नहीं, सिर्फ दस मिनट चाहिए हमें। और दस मिनट बाद मैं आपको दिखाऊंगी। अब यहाँ देखिए दस मिनट हो चुकी है, तो क्या करेंगे, थोड़ा सा इसे और मसलेंगे, थोड़ा सा चिकना कर लेंगे इस तरह से मसलिए। अब यहाँ देखिए मैं आपको आटा दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट और कितना चिकना है। देखिए अब यहाँ पर इसमें से छोटे छोटे पोर्शन तोड़ लेंगे, जितनी बड़ी आपको पूरी चाहिए होती है ना उतनी बड़ी इसमें तोड़ लीजिए। तो यहाँ पर मैं इसके पेड़े बना लेती हूँ सभी के, ये देखिए, और थोड़ा सा बड़ा ही बनाइएगा।
यहाँ देखिए मैं सभी के बना लिए हैं और थोड़ा सा इसमें तेल लगा देते हैं ताकि ये चिपके ना, तो सभी पर इस तरह से तेल लगा दीजिए। अब यहाँ पर मैंने चकला बेलन लिया है ताकि पूरी बेल सकें हम, और चकला बेलन पर थोड़ा सा तेल लगा देते हैं ताकि ये चिपके ना हमारी पूरी, और इसे बेल लेते हैं। तो पूरियाँ बेलते समय ध्यान रखिएगा ये बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती है, इन्हें थोड़ा सा मोटा ही रखा जाता है, तो थोड़ा मोटा ही रखिएगा। ये देखिए इस तरह का एक और पूरी बेल कर दिखा देती हूँ मैं आपको। ये देखिए इसी तरह के आपको पूरी बेलनी है। ये देखिए बहुत ज़्यादा पतली मत कीजिएगा। अब यहाँ देखिए मैंने कढ़ाई में ऑयल रखा है और ऑयल हमारा गर्म हुआ है नहीं चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा डो डाल देती हूँ उसमें। ये देखिए, तो देखिए बबल्स तो उठ रहे हैं लेकिन अच्छे से गर्म नहीं हुआ है, तो एक से दो मिनट के लिए इसे और गर्म होने देते हैं। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। तो देखिए तेल अब अच्छे से गर्म हो चुका है, तो चलिए पूरी डाल देते हैं इसमें और इस तरह से इसे थोड़ा सा दबाते हैं ताकि अच्छे से फूल जाए। और ये पूरियाँ बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं। ये देखिए हमारी पूरी देखिए कितनी बढ़िया से फूली है और कलर भी कितना अच्छा लग रहा है। ये देखिए, तो एक और डाल देती हूँ। इस तरह से आप सभी पूरियों को बना लीजिए और गैस को फुल रखिएगा क्योंकि जब ठंडा तेल होता है तो आपकी पूरियाँ अच्छे से नहीं फूल पाती है। अब ये देखिए, और बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए तो थोड़ा मीडियम कर लीजिए। पूरियाँ देखिए कितनी बढ़िया से फूल रही है, कितनी बढ़िया बनकर तैयार हुई है। देखिए, तो सभी पूरियों को हमें इसी तरह से बना लेना है। ये देखिए बढ़िया से फूल रही है पूरी। तो मैं सारी पूरियाँ इसी तरह से बना लूँगी। यहाँ देखिए, और तेल जब ज़्यादा गर्म हो तो आप इसे गैस को थोड़ा मीडियम कर दीजिएगा। पूरी देख लीजिए आप, मैं आपको दिखा देती हूँ कितनी बढ़िया लग रही है। ये देखिए, तो चलिए फटाफट से इन्हें सर्व कर लेते हैं। गरम-गरम पूरी बनकर तैयार हो चुकी है। सबसे पहले सब्जी डालेंगे और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको मेरी रेसिपियाँ कैसी लगती है ये भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।